हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel school tuition Guruji में। आज हम बात करें कार्यपत्रक इकहत्तर की, जो कि तेईस दिसंबर के लिए जारी किया गया है। ये कक्षा दस का विज्ञान विषय कार्यपत्रक है। यहाँ बच्चे अपना नाम लिखेंगे और यहाँ अपने कक्षा अध्यापक का नाम लिखेंगे। बच्चों, हमारा पाठ चल रहा है हमारा पर्यावरण, और इसमें हम आज पढ़ेंगे खाद्य जाल और ओजोन परत के बारे में। पिछले अगर कार्यपत्रक का आपको याद हो तो पिछले कार्यपत्रक में हमने आहार श्रृंखला के बारे में पढ़ा था। अगर हम सिंपल वे में समझे तो आहार श्रृंखला और खाद्य जाल में ज़्यादा अंतर नहीं है। आपको पता ही होगा कि कई बार अपने जीव जी, एक जीव जी, अपने जीवन यापन के लिए ज़रूरत पड़ने पर किसी जीव के ना मिलने पर दूसरे जीव को भी खा लेता है। ज़्यादातर की मांसाहारी जो जानवर हैं वो, यानी कि जो दूसरे जीवों को खाते हैं। तो ऐसी स्थिति में वो क्या करते हैं, वो एक एक जीव से दूसरे जीव को खा जाते हैं। तो हमारी जो खाद्य श्रृंखला है जो सीधी सीधी चलती है, चेन के फॉर्म में रूप में चलती है, वो क्या होती है, वो पेड़ नुमा स्ट्रक्चर के रूप में बढ़ती चली जाती है। तो जब पेड़ नुमा स्ट्रक्चर के रूप में बढ़ती चली जाती है तो ये क्या बनाती है, ये एक तरह से खाद्य जाल का निर्माण करती है बच्चों। तो चलिए एक बार देख लेते हैं, पढ़ लेते हैं, जान लेते हैं कि आज के आपके पाठ में क्या आपके लिए खास है और आज का कार्यपत्रक आपको क्या बताना चाहता है बच्चों। तो चलिए शुरू करते हैं पाठ हमारा पर्यावरण। खाद्य जाल। प्रकृति में विभिन्न आहार श्रृंखलाओं की लंबाई तथा जटिलता में काफी अंतर होता है। आमतौर पर एक जीव दो या दो से अधिक जीवों द्वारा खाया जाता है। अंततः एक सीधी आहार श्रृंखला के बजाय जीवों के बीच आहार संबंध शाखान्वित होते हैं तथा एक जाल बनाते हैं। इसे ही खाद्य जाल कहते हैं। यानी कि जो आहार श्रृंखला है वो तो सीधी चलती है, लेकिन एक जीव एक या दो, दो, दो या दो से अधिक जीवों को भी कई बार खा लेता है। तो ऐसी स्थिति में क्या होता है, ये शाखान्वित होती है। जैसे कि मैंने बताया कि पेड़ के शाखाओं की तरह बढ़ती चली जाती है, इसी वजह से एक जाल बनाती है। इसे ही हम खाद्य जाल कहते हैं बच्चों। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये बच्चों आप अगर ध्यान से देखें तो ये एक छोटा सा पिक्चर दे रखा है, किसका, खाद्य जाल का। ठीक है बच्चों, चलिए अब क्या है, हमारे क्रियाकलाप पर्यावरण में किस प्रकार प्रभावित करते हैं। तो हमारे पर्यावरण में जो कई सारे क्रियाकलाप हैं हमारे, वो पर्यावरण को प्रभावित करते हैं और कई अलग-अलग तरीके से प्रभावित करते हैं। इसमें क्या बताया, चलिए देखते हैं बच्चों। पहला है, पर्यावरण में परिवर्तन हमें प्रभावित करता है तथा हमारे क्रियाकलाप पर्यावरण को प्रभावित करते हैं, यानी कि एक दूसरे को प्रभावित करते हैं बच्चों। फिर है, मानव क्रियाकलाप प्रदूषण तथा वन उन्मूलन जैसी समस्याओं को उत्पन्न करता है, यानी प्रदूषण और वन उन्मूलन यानी कि वनों को काट कटाई, वनों की कटाई जो होती है उस वजह से कई सारी समस्याएं पैदा होती है बच्चों। अब आगे है, हम दो प्रमुख पर्यावरण की समस्याओं पर अध्ययन करेंगे, ओजोन परत का ह्रास तथा कचरा निपटान। दो मुख्य समस्याएं हैं पर हमारे पर्यावरण की, पहला है ओजोन परत का ह्रास तथा दूसरा है कचरा निपटारण। और आगे क्या बच्चों, इस कार्यपत्रक में हम ओजोन परत के ह्रास का पर अध्ययन करेंगे। यानी कि जैसे कि मैंने बताया कि आपको पढ़ना है ओजोन परत का ह्रास, यानी ओजोन परत के बारे में पढ़ना है। बच्चों अगर आपको कुछ याद हो, आपका जब स्कूल बंद हुआ, लॉकडाउन शुरू हुआ, तो कुछ समय पश्चात ओजोन लेयर के बारे में या ओजोन परत के बारे में काफ़ी खबरें सामने आई थी न्यूज़ में हमारे। और खबर ये थी कि धीरे धीरे प्रकृति अपने आप जो ओजोन परत का ह्रास हुआ है उसे ठीक करने की कोशिश कर रही है। कारण उसका ये था कि जितने भी फैक्ट्री थे, कार थे, बस थी, ये सब चीज़ें बंद हो गई थी। और सबसे बड़ी चीज़ जो जल्दी से जल्दी नुकसान पहुंचाती है वो है जेट प्लेन्स का काफ़ी ऊंचाई पर उड़ना, जिस वजह से ये डायरेक्टली सीधे सीधे तौर पे कह सकते हैं हम नुकसान देता है, प्रदूषण फैला करके ओजोन परत का ह्रास करता है। तो ये सब चीज़ें जब बंद हुई तो क्या हुआ कि धीरे धीरे ओजोन परत का वापस जो छेद था, वो छेद बन गया था, जो ह्रास हुआ था, वो ठीक होना शुरू हुआ और काफ़ी हद तक वो प्रकृति ने अपने आप ठीक भी कर लिया था बच्चों। चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं, अब जरा पढ़ते हैं ओजोन परत के बारे में। तो ओजोन परत क्या है? ओजोन परत पृथ्वी के चारों ओर एक रक्षा परत है जो हानिकारक पैराबैंगनी यूवी किरणों को अवशोषित कर लेती है तथा जीवों को स्वास्थ्य संबंधी हानियों से बचाती है। यानी कि ये क्या करती है, यूवी पैराबैंगनी किरणों को अपने अंदर अवशोषित कर लेती है और हमें स्वास्थ्य संबंधी जो बीमारियां हैं जैसे कि स्किन का कैंसर है, ऐसी बीमारियों से बचाती है बच्चों। आगे है ओजोन परत समताप मंडल में होती है। ये कहाँ होती है बच्चों? समताप मंडल में होती है। और जेट जो जहाज है वो काफ़ी ऊंचाई पर उड़ते हैं, तो इसी वजह से वो इसको नुकसान पहुंचाते हैं काफ़ी हद तक। अब है बात करते हैं ओजोन के निर्माण की। तो इसका निर्माण कैसे होता है बच्चों? होता क्या है, अधिक ऊर्जा युक्त पैराबैंगनी विकिरण O2 अणु को ऑक्सीजन परमाणु में विखंडित कर देता है। ये क्या करता है, O2 अणु को ऑक्सीजन परमाणु में विखंडित करता है, यानी दो ऑक्सीजन, दो ओ के परमाणु अलग अलग विखंडित हो गए। अब हुआ क्या, ऑक्सीजन परमाणु ऑक्सीजन अणु के साथ मिलकर ओजोन अणु बनाता है, यानी ऑक्सीजन परमाणु ऑक्सीजन अणु के साथ मिलकर के ये O3 या ओजोन के परत बना देता है बच्चों। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब बात आती है बच्चों ओजोन परत के ह्रास की। तो ओजोन परत का ह्रास क्यों हो रहा है? ओजोन परत के ह्रास का मुख्य कारण सीएफसी क्लोरोफ्लोरोकार्बन गैस है, जिसका उपयोग फ्रिज, एसी आदि में होता है। तो होता क्या है बच्चों, जो फ्रिज, एसी आदि में उपयोग होने वाली गैसें हैं उनके कारण यह ह्रास हो रहा है। तो पहला है संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यूएनईपी ने में सभी देशों में सहमति बनी कि सीएफसी के स्तर को 1986 के, के स्तर पर सीमित रखा जाए क्योटो प्रोटोकॉल। क्योटो प्रोटोकॉल में क्या हो कि उन्नीस सौ छियासी में एक एग्रीमेंट पास हुआ यूएनईपी द्वारा कि ये जो स्तर है उसे सीमित कर दिया जाए, कि इसे कम से कम सीएफसी को इस्तेमाल किया जाए फ्रिज और एसी में या और जो प्रोडक्ट है उनमें भी। तो हुआ क्या इससे, पूरे विश्व में अभी सभी एसी तथा फ्रिज उत्पादक कंपनियों के लिए अनिवार्य कर दिया गया कि वह सीएफसी क्लोरोफ्लोरोकार्बन मुक्त मुक्त उपकरण बनाए। तो उन्होंने इस तरह के उपकरण बनाने शुरू कर दिए जो सीएफसी मुक्त हैं बच्चों। तो बच्चों ये तो बात हुई आपके कार्यपत्र की। अब जरा प्रश्नोत्तर देख लेते हैं। पहला प्रश्न है, ओजोन क्या है तथा ये हमारे लिए कैसे उपयोगी है? तो ओजोन क्या है बच्चों? ओजोन पृथ्वी के चारों ओर एक परत है जो रक्षा परत के तौर पर काम करती है और यूवी विकिरण को अवशोषित करती है और हमें स्वास्थ्य संबंधी हानियों से बचाती है, जैसे कि स्किन का कैंसर। बच्चों सीएफसी तथा यूएनईपी का पूरा नाम लिखिए। तो सीएफसी का नाम होता है बच्चों क्लोरोफ्लोरोकार्बन और यूएनईपी का नाम होता है संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम, यूनाइटेड नेशन एनवायरमेंटल प्रोग्राम बच्चों। चलिए अगले बढ़ते हैं। तीसरा है, ओजोन परत द्वारा कौन से विकिरण अवशोषित किए जाते हैं? तो बच्चों ओजोन परत के द्वारा हानिकारक पैराबैंगनी या यूवी किरणों को विकिरण को अवशोषित किया जाता है। आगे है, वायुमंडल में ओजोन निर्माण कैसे होता है? तो बच्चों वायुमंडल में ओजोन का निर्माण हमने भी पढ़ा था कि होता क्या है, यूवी विकिरण O2 जो अणु है उसे दो छोटे छोटे परमाणुओं में विखंडित कर देता है, फिर O2 अणु और परमाणु दोनों के दोनों मिलकर के ओजोन अणु बना देते हैं, जिसे हम O3 कहते हैं बच्चों। तो बच्चों ये हो गया आपका कार्यपत्रक कंप्लीट और वीडियो भी आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thank you.